साथ मैं हूँ अंजिना ओम कश्यप वो जो मेरे सामने मुश्किलों का अमबार है उसी से मेरे होसलों की मिनार है प्रधानवंत्री नरेंद्र मोदी जी आप ही की लिखी हुई कविता की ये दो लाइने हैं आपने 400 पार वाला तागेट सेट किया है होसलों की मिनार का उसी पर बातचीत करने के लिए मेरे तीन सहयोगी मेरे साथ है श्वेता सेंग राहुल कवल सुधीर चौधरी हम चारों आप से सवाल जवाब करेंगे आपको सबकाम स्वाधत है और आज तक के धर्शकों को मेरे नमस्कार है और मेरे लिए खुशी है कि पूरे चुनाओं में कही ब अच्छे वाली में बोल दूगा प्रशान मंत्री जी लोग जब चुनाओं की तयारी करते हैं तो उमीदवारों की लिस्ट बनाते हैं वो कौन हमारा स्टार क्यामपेनर होगा ये सब घुशना पत्रते करते हैं लेकिन आप सौ दिन आगे का अजेंडा बनाने में लग गए है इसलिए मेरा पहला प्रशनाप से यही है कि 2014 में जब आप आए तो सो दिन के अंदर आपने ओरोपी कालेधन पर एसाइटी गठित की 2019 में आए तो 62 दिन आपने ट्रिपल तलाग से आजादी दिलाई और कश्मीर में 370 से आजादी दिलाई 66 दिन 2024 में अगर आप सत्ता में आते हैं तो सो दिन में क्या करेंगे कौन से बड़े और सक्त फैसले ले सकते हैं एक तो शायद मेरी कारशेलिक है हिस्सा है कि मैं चीजों को बहुत बैलेंड एडवांस करता हूँ जब मैं संगर्षन का काम करता था तब भी मैं काफी पुर्वानुमान लगाता था कि मुझे इस समय ये करना है इसलिए मैं ताइम का भी ढंग से बटवारा करता हूँ प्राइटी भी बड़ी आसानी से तैकर सकता हूँ मैं किसी मैंनेजमेंट स्कूल का स्टूडन तो नहीं रहा हूँ लेकिन शायद ये मेरा काम करते करते डेवलिप हुआ है जब मैं गुजरात में था तो गुजरात में भी मैं और आम तोर पर जो क्रिटिक्स होते हैं या उब्जर्वर्स होते हैं वो शुरू के तबके का देखते हैं बहु भी जब शादी करके घर में नहीं आती है तो पहले पांस साथ दस दिन बराबर देखा जाता है यह कैसे प्राइट भी कहते हाँ उस वाभाव कर रहता है दुनिया का स्वभा सिंग घर्टा बताता हूं 26 जन्वर को गुजरात में भुकम भाया भाहिंकर भुकम था मैं उसमें पार्टी का काम करता था अक्तूबर सेवन को मुझे अचानक सीम बनना पड़ा हूं सीम सब्साइब करकर मैं सीधा भुकम गर्ष इलागे में शरा रहा है दो तिन रात में रहा देखा सब छीजिए पहले वोलेंटेर के रूप में देखता था मैं सिद्धा की मेरे आपसरों की तो सब में बता है सांब मार्च मेने तक ही हो जाएगा मार्च में मैं का सबसे प मुझे बताऊ 26जनवरी के पहले क्या करोई आनकि दुनिया 26 जनवरी को देखने आएगी की एक साल में क्या किया सारह ruler chron करिये मुझे बताईए फिर मैंने पूरी मेशिन्च की या और मैंने यहां शायद 24 जनवरी को दिलमे कर डिस्ट की थी और मैंने मिडिया पहुंचा हुआ था जो चाहता ही था कि हमारी चमड़ी उधेड़ दे लेकिन बजा आप देखेंगे चौबिस पचीश जनवरी की रिपोर्ट वह वही के सिवा कुछ नहीं था और उसका एक कारण यह था कि मैंने मार्च के डेड़न को प्रिपॉंड कर लिया तो मेरी टीम का उत्सा भर गया कि यार देखे सफलता काम रखेंगे नहीं हो रहा है तो मैं इसकी ताकत समझता हूं और इसलिए मैं एक सौधिन का दूसरा मैं यह नहीं चाहता हूं कि सरकार चलती है यार को अच्छी चीज़ा जाई कि देख लेंगे जी नहीं सरकार मुझे चलाना है सरकार चलती है इसके लिए मुझे लोगों ने नहीं पिठाया है यह मुझे देश में कुछ चीज़ों को चलाना है मुझे कुछ चीज़ों को बदलना है और इसलिए मेरे पास तो मैंने क्या किया 2014 में मैंने 100 दिन के लिए सोचा 5 साल के लिए मैंने लिए धा 2019 में मैंने ये भी देखा सासाथ में अमने ग्लोबल चित्र की तरफ हो ध्याना कर सित्किया मेरा मैं मेरी सोथ थोड़ी लंबी है मैं पिछले पांच साल से काम कर रहा हूं 2047 पे और यह पांच साल से काम चल रहा है देश के साइद विश्कलाप से ज्यादा तो मैं कह सकता हूं जिन से मैंने इंपूट लिये हैं और मैं उनके आधार पर 47 का वीजन डॉकिमेंट बेंद दो पीड़ी अपसोरों की रिटार हो चुकी होगी इस पर काम करते करते काफी नए लोग आये हैं अब मैंने कहां मैंने चुनाव के एक महने पहले गोशे दोने के एक महने पहले पुरा बड़ी समीट की थी मेरी सभी काउंसिल की और सभी सच होई फिर मैंने कहा भी यह 2047 जो ह अ क्या है अब मुझे उसको पांच साल में बताई फिर मैंने पांच साल कर बनाये मैं फिर मैंने सब्सक्राइब लिए सब्सक्राइब उसके आधार पर पुशनी किजिए तो उन्होंने काम कर रहे हैं पैयार किया है मेरा उनके साथ बैठना भी बाकी है मैं समय निकाल करके बैठ लूँगा तो यह तैयार है मेरा लेकि अब मेरे मिन में काम करते करते नए विशार आया है तो मैं पहली बार आपके सामने बता रहा हूँ मैं जब सोथ दिन का सोच रहा था अभी मैं 700 दिन पर सोचने के लिए मैं मजबूर हो गया हूँ और मैं उत्साहिद भी हो गया हूँ मैं देखा कि प्लूरे कैम्पेन में हैं फर्स्ट टाइम बोटर को हो यू आप यू को यानि मैं उनका पॉंगलबन देख रहा हूँ हुर्थ और मैं उंकि एस्परिशन को भी कर रहा हूं तो मैं जाарकल मैं करने वाला हूं कि मैं अब 125 दिन पर काम करना चाहता हूं सो दिन का मैंने प्लान कर लिया है 25 दिन और देश की वहाओं के हो तो हसवास होगा मैं अब करूंगा काम सौसे मैं आगे बढ़ रहा हूं पचीस दिता तो हो सकता है सर हमारा अगले टर्म की बात कर रहे हैं आप सौ दिन में एक सौ पचीस दिन में इससे ऐसा लगता है कि चुनाव जो है एक स्टेटस को का चुनाव है यानि लोगों कोई आश्वस्त हैं कि आप वापस आने वाले हैं जब बीजेपी के टिकेट डिये जा रहे थे उस समय लोग कहते थ कि टिकेट नहीं है यह निर्वाचन का सर्टिफिकेट है हर जगा जो बीजेपी का सबसे बड़ा एसेट है वो आपका चेहरा है और आपका काम है आपको कभी ऐसा लगा कि इस बार तीसरे टर्म के दौरान केंडिडेट्स ने भी शायद ऐसा सोच लिया कि भई आपके नाम एक शोरटी कैंडिडेट्स में या कारे करता हूं ने एक तो यह जो चुनाव जितने वाला हूं यह हमारी सरकार बनने वाली है इस अनुमान पर पहुंचने में आप बहुत काफी लेट है बहुत लेट है आप मुझे राष्पति पूतिन का फोन आया था सितंबर की मिटिंग के निमेंदर के लिए मुझे जी सेवन का फोन आये तक हमें मिटिंग के चाहिए तो दुनिया को तो पुरा वरुसा है कि यह सरकार बनने वाली है आप काफी लेट है लेकिन फिर भी दे रहा है दुरस आए कि आइआ जहां तक चुनाओ का सवाल है मैं ने एक साल पहले मेरी पार्ट्य को कहा था बड़ी मिटिंग करने कि के इसकी कि कंडिडेब का इंतजार मत करो है दो कि आपका कंडिडेट गोसित हो चुका है और और वह कनलung है कमल ही आपका candidate है और कोई candidate ही नहीं तो एक साल से मैं सिरफ कमल के लिए ही काम करना ताइक करो चुका है मेरी पार्टी को मैंने उस प्रकार से गल्विनाइज कर दिया था तो हम कमल के लिए ही सब लोग काम कर रहे हैं मैं भी कमल के लिए काम कर रहा हूं मेरे साथी और हमारे ऑपनों भी कमल के लिए काम कर रहे हैं क्योंकि वो जितना कीचड़ उचालते हैं कमल ज्यादा खिलका है तो वो काम वो कर रहे हैं और हम कमल की बात में होता रहे हैं पर आ आप देखें को स्ट्रेट हाईवे होता है ना वहां एकसिडेंट ज्यादा होते हैं तो जगाई रखना चाहता है तो मैं कमफर्ट जोन वाली दुनिया मुझे मनजूर नहीं लोग भी कहते हैं कि सब इतना असान है तो इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं आप मेहनत मैं इसको आफस कर रहा है उनकी भावनाओं को सभजना यही तो मेरी प्राण शक्ति है कि मेरी उर्जा है दूसरा है लोक तंत्र में चुनाओं को हमने कि जीत हार के सिमिद अर्थ में नहीं लेना चाहिए यह बहुत बड़ा एक प्रकार से ओपन यूनिवर्सिटी होती है आपके पास अफसर होता है अपने विचारों को लोगों तक ले जाने का और आप जब डाइरिक भीचार ले जाते है तब ने डिलूजन होता है ने डाइवर्जन आता है यह परफेक्टली मैसेजिंग आप कर सकते हैं फिर आप अब जैसे काशी से गया तो मैंना काशी का मिजा जाए था लेकि मैं कोडर मा गया वहाँ का जो दुरश्य देखा तो मैंने अपना पुरा भाश्वान का विशे बदल दिया पहले मैं जाता करें मतदाताओं को एड्यूट करें अपनी वरकिंग स्टाइल से ऐड्यूट करें अपने प्रोग्ड्रम से जोगेट करें यह काम सब ने कना चाहिए घ्यूट 25 दिन बचे हैं अपने उसी सवाल से आगे बढ़ते हुए मैं ये आप से जानना चाहते हूं कि वो कौन सी बात है कि आप जिम्मेदारी उठा लेता है मुझे गुजरात के दो विधान सभा चुनाव मैंने कवर किये ये तीसरा लोग सभा आपका चुनाव है जो मैं कवर कर रही हूं मैंने देखा हर जगे आप जिम्मेदारी लेकर खड़े हो जाते हैं कि मोदी के नाम पर वोट देना है क्योंकि इसमें एक डर फेलियर का भी रहता है जो शायद आप मैसूस नहीं करते हैं कभी पर 400 पार का नारा के साथ आपने शुरू किया बहुत बड़े मतलब उस समय सब लोग आप पर हावी हो ग अगली बार ना जुरू कहते होंगे नाइंटी लाइन लाए होगे बुले नाइंटी नाइन है सो लाना तो मुश्किल है लेकिन फिर भी जुरू कहते होंगे हमारे पास अल्रेडी उन्रेट से चौबिस चार सो थे कि नडीए के रूप में और नडीए प्लस के रूप में तो यह मेरा करतवे मंता है अभीभावा के रूप में भी कि छार सो पार आगे जाना है तो यह मेरी जिम्मेवारी बनती है कि हम निरणता आगे बढ़ना चाहिए तो नहीं कह सकता 90 आए यार तेरे किसी दोस्त को 90 नहीं है साथ आएंगे तो चल जाएगा तुम चिंता मत को रहा अधा नहीं कह सकता चाहते हैं यह तो देश के लिए सबसे निराशा और दुख की बात हैं कम से एक इनसान है जो जिम्मेवारी लेने वाले लोग होने चाहिए ऐसे लोग नहीं होने चाहिए जो अपने साथियों पर ठीकरा फोड़ करके भाग जाए यह सोभा नहीं देता है यह तो धाननत्री जी जब 2014 का चुनाव हुआ उस वक्त देश में मनमोहन सिंग के खिलाफ कॉंग्रेस और यूपिया के खिलाफ बहुत गुस्सा था लोग बदलाब चाहते थे 2019 का चुनाव हुआ उससे पहले पुलवामा बालकोट हुआ राश्रिता का भाव था देश बर में और लोग आपको एक और मौका देना चाहते थे इस बार विशलेशक ऐसा कह रहे हैं कि क्या उस तरहां का जोश और जस्बा वोटर्स में है जो कि 2019 में था वोटिंग पसेंटीज थोड़ी सी कम हुई है वोटिंग पसेंटीज के दिकलाइन को आप कैसे देखते हैं और क्या आपको लगता है कि वोटर्स में एक तरीके से उस तरहां का एंथूजियाजम नहीं है जो कि 2014 और 2019 में था उसको आप कैसे शड़ी करते हैं ऐसा है कि तो यह आप है मैं गुजरात में पार्टी का काम करता था तो यहांने साहिज वो होगा चुनाओ और 95 पहले का कोई चुनाओ तो उसके परहें नगरपाली का कि चुनाओ आए था हुए थे और नगरपाली का चुनाओ में हमारी यहां सिंबॉल पर नहीं लड़ा जाता था ज़्यादा इन्दीपंडें लड़ते लोग लेकिन भाज़ा पाने शुरू किया कि नहीं हम सिंबॉल पर लड़े हैं लोग को आधर रज़ को जिम्मेवार इत्ता है हो लड़ते थे बीजेपी पर फी कारकर का लड़ते हैं लड़ते तो हम पार्टी सिंबॉल पर लड़े दिल्ली से जो पत्रगार आते हैं और चुनाव का चुनाव करते हैं अब यह भी तो मैंना कहा है यार तुम लोगे काम नहीं है कोई तो करो यह नगरवाली का चुनाव कैसे होता है स्टड़ी तो करो वैसा ही है यह मतदान का मतदान का पुल्टिकल पार्टी के पफ़र्मट्स अगरी चीचों से जोड़ करके देखने के बज़ा ही देखना चाहिए कि लोगतंत्र में मतदान बड़ा महत्वपूर है उदासिंता लोगतंत्र लिए अच्छी नहीं है हमारा न है करक है अब उन परकों के बिजने समय बरबाद करके क्या करेंगी जैसुर् लोग बोल रहे थे 400 पार लेकिन मुझे पता तो चलता है तैसल में करूंगा सो दिन में का करूंगा पांट साल में क्या करूंगा 2047 मुझे मालुम है कि जिम्ह निपाना है लेकिन आपके इस आत्मविश्वास को जोड दिया जाता है बहुत सारी और चीज़ों से भी संस्थाओं पर सवाल उठाये जाते हैं और विपक्षी दल जो आपके उपर एक बहुत संगीन आरोप लगाते हैं सरकार पर वो ये कि संस्थाओं को प्रभावित किया जाता है और उसमें Election Commission का नाम क्योंकि उस संस्था पर सबका जनता का भरोसा है इसलिए मैं इस आरोप पर आपका जवाब चाती हूँ कि वो कहते हैं पहले चरण का जब चुनाओ हुआ तो मद्दान के आंकड़े आने में 11 दिन क्यों लग गए क्यों उन आकड़ों को छुपाया जा रहा है इस आरोप पर क्या कही है बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा और मैं कम सकम आज तक से अप्रक्षा करता हूं और हो सकते तो इंडिया टूड़े भी इंडिया तूड़े आपका हां दोनों से कि जो इलेक्शन कमिशन ने एक चिठी लिखी है उच चिठी पर ही बिद्वानों की डिबेट हो पुल और उन्होंने सही किया गलत किया क्योंकि मैं इसी के लिए कोई कॉमेंट करूँ ठीक नहीं है दूसरा इलेक्शन कमिशन यह जो इंस्टिटूट है करीब करीब पचांस साथ ताल तक सिंगल मेंबर रही है और मजा यह है कि इलेक्शन कमिशन से जो लोग निकले वो कभी ग पार्लामेंट का चुनाव लड़ने गए अडवाने जी के सामने मतलब उन्होंने कैसे लोगों को बिठाया था इसका उदावने उस जमाने के जो इलेक्शन कमिशन जो रेटार हुए जो बैठे हैं वे आज भी उसी पोलिटिकल फिलोसॉफी को प्रमोट करने वाले ट्वी से और मुझे पक्का विश्वास है अभी नहीं तो कभी आप लोग करेंगे कि भारत के इलेक्शन कमिशन के जो यात्रा है इस पर अनालिसिस हो मेरा दूसरा कहना है दुनिया में भारत के ब्रांडिंग के लिए जो हमारे पास अलग अलग चीज़े हैं जैसे मैं जब दुन दुनिया को बताता हूं कि ये मेरा देश है 900 तुक शुनक करके प्राइन डहने नहीं पर मैं कहता हूं दुनिया के सामने भारत का एलेक्शन कृच्छन भारत के इलेक्षन प्रोसेसि भिश्व के लिए बाओत बड़ा अज्यूबाרכं मैं तो चाहता हूं कि आप लोगों ने विश्व भर से अलग अलग मीडिया हाउसिस को यहां इन्वाइट करना चाहिए चुनाओं मैं अगले बार के लिए बास इससे आपका भी एक ग्लोबल बनेगा जैसे इस बार हमारी हां कई प्रणी पॉल्टिकल पार्टी के लोग आए दुनिया वर से कुछ आप्जरवर के रूप में लोग आते हैं देखने के लिए आते हैं सच में भारत का लोकतंतर का उस्षा हो भारत के सामाने मादमी की लोकतंतर के समय और कितना बड़ा मैनेजमेंट है जी लाको लोग लगते और समय से माँ यह अद्भूत काम है जी यह बहुत बड़ा मैं तो मानता है दुनिया की उन्यूवर्सिटी के स्ट्रडी है और आपके अरून पूरी जी पढ़ने लिए उनको कहिए कि भारत की एलेक्शन पोस्टेस पर महां की उन्यूवर्सिटी के स्ट्रडी करें यह एक बहुत बड़ा है इंदुस्तान का चाहिए हमने गर्व करना चाहिए तो आपने आज तक हलिकॉप्टर शॉट देखा कि नहीं देखा मैं समय नहीं मिला मुझे देखा नहीं लेकर मुझे चिंता जुरूर रहती थी कि क्योंकि तुनी आपा था पी मैं अच्छे हलिकॉप् कर रहे थे सर जैसे जब भी आप चुनाव लड़ते हैं चाहिए गुजरात में यहां हर बार लोग यही कहते हैं अब आप हार रहे हैं फिर आप जीत कर आते हैं ज़्यादा सीट जीत कर आते हैं जब से आपने यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में लोगों को बताया और उसका एक आगे यह है कि अब वन नेशन वन लीडर हो जाएगा और हम उसी तरफ बढ़ रहे हैं क्या कभी आपको आफसर मिला है क्या कि ऐसा जो बोलते हैं उनको जड़ा काउंटर सावल करें एक अग बार तो पीजिए है कि आप यह नहरेटिव लाहे कहां से कंभीर बात है उनको बताए कि आपने यूशी सी पढ़ा है क्या यूशी होता क्या यह तो पुछ तो आपके जिम्मेवारी बनती है नहीं मुझे जवाब दे करके देश को बताना या आप भी तो थोड़ा है वहमबर की जिए जिनके मन लेकिन लेकिन कम से कम इस देश के पास एक्जाम को आपके लोग एक प्रकार का खाना खाते हैं क्या मजाग बना के रखा यूनिफरम सिबिल कोड इसका इसका को लेना देना ही नहीं जी भारत की सुप्रिम कोड ने कम से कम दो ड़जन बार कहा है कि इस देश में उससे से लाओ मुझे याद है कि मैं शायद एकता हैत्रा में जब चला था तन्याकुमारी से कश्विश जा रहा था और महराष्ट मैं शायद और रंगाबाद मौस्पा बेर्दिश है कि हमारा जो रुखर का साम का जो कारकम था उसमार चीली का कोई बाजार है कि अर्ट्र जोशीच जी को उसकी थे घैं थे तो उसकी बिमार हो गए है जने बड़ी हारोत खराब करें तुम फरा मुझे समालना पड़ा गश्यूनियत है तो फिर वहां हम पर बच्चों के बच्चों पर बिच्चों नियुक्त सब्सक्राइब बड़े भाई के लिए आपके मातर पता एक नियम कानून रखते हैं दूसरे भाई के लिए दूसरा नियम कानून रखते हैं आपका परिवार के लेगा सब नहीं नहीं ऐसे चल दकता है नहीं मैंने का बया सब देश देश तो चाहता है कहता है क्या है साम द्याने दस सवाल पूछे दिए उन बच्चों ने कहा इनिव हम सिविल को होना चाहिए और यह आठवी नहीं के बच्चे थे जो मेरे देश के महाराश्चा के टीर टू टीर थी सिटी के बच्चे समगते हैं वो देश के नेता नहीं समगते हैं तब मेरे मन में सवाल उठता है यह जूठे नेरेटिव और नेरेटिव कोई इंसान नहीं चलाता है माप करना इस देश के मीडिया हाउस का गैर जिम्मवार भ्यवार है जो ऐसे गलत नेरेटिव को बल देता है एक आदमी कि क्या काकत है जी बोलता रहेगा कौन-कौन पूछेगा जी यह देश का देश के लिए यह किछी पुलिटिकल पार्टी का भीशन नहीं है जी देश के संविधान में लिखा हुआ है जी कि भारत को उस दिशा में जाना चाहिए क्या उस समय के हमारे लोगों को यह था कि सबको गुलाब लगाना पड़ेगा इसलिए उसी से आने वाला था संविधान सभा में यह आया था नेरेटिव में अब देखे जैसे यह एक नया चल पड़ा कि संविधान बदलने वाले हैं और यह अचानक से उन्होंने कहा और व सिर्फ हैं यह कुछ नहीं जी यह समिधान सवाल यह पूछना चाहिए चर्चा इस देश में सबसे पहले समिधान के साथ खिलवार किस ने किया पंडित नहरू ने किया पहला समिधान में उन्होंने जो अमेंडमेंट लाए वो फ्रिडम ऑफ स्पीश को रिस्ट्रिक करने वाला लाइग यहनि वो लोगतंतर के भी ख़लाप असा है दूसरा उनकी बेटी राई प्रधान मत्री ती बेटी ने क्या किया कॉर्ट ने जज्जमेंट दिया कि आप पार्लेमेंट में नहीं रह सकते हैं तो कॉर्ट के जज्जमेंट को उलत कर दिया देश में आप दो लंच चला तो उन्होंने इमर्जन से लगा करके सारे अख़पारों को बन कर दिया मर्जन से का फायदा हुआ करणपुरीकों इंडिया का जन्म हुआ जो भी फायदा हुआ हुआ पहुत उन hon mould का सवाल है उसके बाद उनके बेटे आये सहावानों का जिज्मेंट अज़िए खिर उन्होंने कानून लाए जो कानून था बीडिया पर रिस्ट्रिक्षन का देश भर में वीपक्स थोड़ा मजबूत हुआ था मिडिया भी वाइबरेंट होने लगा था सब तूट पड़े हम फिर से मर्जंसी नहीं आने जेंगे दर करके मारे उनको फिर वो भीड्रा करना पड़ा फिर उनके साथ बेटे आए तो रिमोट कंट्रोल से सरकार चल रही है कि मुझ समिधान की कोक से सरकार बनी से चावां मुझे पसंद है नहीं पसंद नहीं चलता है कि वारत के लोकतांतर समिधान की कोक से केबिस्ट बनी से उसके दों से मपनिय किया और एक साहजादा प्रहें लगा me केबिनेट के नेने की दच्चे उड़ा देता है इतना ही नहीं केबिनेट फिर अपने मुद्दे को रिवर्स कर देती है इसका मतलब यह हुआ कि एक ही परिवार के चार लोगों ने अलग-अलग समय पर संभिधान की दच्चे उड़ा दी हैं उन लोगों को संभिधान के लि कि मोदी जिंदा है तब तक जो संविधान सभा गी मूल भावना है कि धर्म के आध़र पर आरक्ष नहीं होगा मैं इसकी लड़ाई लड़ूँगा मैं रिजान खापा सब्सक्नारोओं कि धर्म के अधार पर अपन देश को बाढ़ दी Ahora अभी धर्व के आधाय पर आप यह करोगे क्या सिर्फ अपना पद बना रहे चैर मिलती रहे इसलिए यह स्केलते करोगे और मैं देश को एजुकेट करूँगा उसके लिए मैं अपना जीवन खपाऊंगा मोदी जी इस चुनाफ के दौरान और उससे पहले भी विपक्षी पार्टियां यह आरूप लगाती हैं कि लोकतंतर हिंदुस्तान में खत्रे में वो कहते हैं कि जो डेमोक्राटिक इंस्टिटूशन्स हैं वो पहले से कमजोड हो गई हैं यहां तक कि आप पर ताना शायर डि लेजिसलेचर में जिस तरह की बहस होनी चाहिए पहले होती भी थी वह फड़ाफट बिल पास हो जाते हैं इतने कमिटीज भी नहीं जाते इस तरह उनको लग रहा है कि डेमोक्राटिक बैक्स्लाइडिंग हो रही इसको आप कैसे देखते हैं पहली बाप पहली बाप यह है कहने वाले भी लोग नहीं है इनकी जितने नए एंपी आये हैं वह आके मुझे कहते हैं साथ हमारे तो पांच साल बरबास हो गए हम एक शब्द बोलनी पाए हाउस में कि मैं ऑपोजिशन की बात कर रहा हूं मैंने कभी उनके नेताओं को खा मैं आपको करना ऐसा करो एक घंटा आपके यंग जो फ्रस्ट टाइम एंपी है उनको मुगा दो फिर डिस्टब करो बाद में करो डिस्टब इनको जीवन पर यह सम्म मैं कह चुका मुझे मेरी कोशिश रही है कि यह लोग कुछ करें लेकिन दुर्भाग्य है कि कॉंग्रेस का यह परिवार उनके लिए लोगतंदर मतलब बुन का सत्ता में होना हूं आज भी यह स्विकार करने को तयार नहीं है कि 2014 देश में कोई दूसरी सरकार देश के ने चुनी है कि कोई दूसरा प्रधानमंत्री है जो देश ने बनाया है मन से स्विकार नहीं कर पा रहे हैं और इसलिए वह हर जगात उनका उनके मैनिफेस्टों के मुद्धि अगर आप इंप्लिमेंट कर रहे हैं तो भी उनको बुरा लग रहा है उनकी कहीं ही बाते आज अगर आप इ मुखर जी कहते थे अपने की किता में रहा होगा कि मेरे साथ जो उन्होंने काम किया कितना डिवक्रेटिक वे में काम और आख्पति की इंस्टिटूशन की कितनी प्रतिष्ठा में बढ़ाई है सुप्रिम कॉट मुझे बताइए उपर से लोग कहते हैं कि सरकार की सुप्र कुछ चलती ही नहीं है हम पर तो आरूम यह है कि और उसमें हमारा है हम लोग एबिलिटी के लिए क्वेस्टन किया जा रहा है इसका मतलब पहले कुछ लोग ते जो जुडिशन को मैनेज करते थे और वो इंस्ट्रीशन ठीक थी मैं मानता हूं मुझे क्यों मैनेज करना यह कारों जाच एजनसियों को लेकर आपकी सरकार पर लगता है विपक्ष चिलाता है डी सीबी आई इंकम टैक्स यह सारे विभाग जो विपक्षी नेता है उन पर तो बहुत अग्रेसिव होकर आक्रमक तरीके से कारवाई करते हैं जिल में भी पहुंचाते हैं लेकिन जो परिवारवादी पार्टी तो हमारे मिडिया के लोग मुझे स्वाल क्या पूछते हैं कि राधनाची का बेटा भी को है दोनों में फर्क है जी हम मुद्दों को इस पकार देर डावर्ट करने की मदद मिडिया कम से कम इन लोगों को ना करें मेरा आक्रा रहेगा मैं जो पर परिवार के दस लोग अगर प्रॉब्लिक लाइप में आते तो पीरा है समय नहीं मौन देखन नहीं मौनता हों तुकि वह पांटी नहीं चलाते हैं तुकि वैसे ही जो कदम उठाती है वह कदम आप मुझे पतातक के हरे मिश साल पहले खबरे कहारे देए भी मारकर पर सर्च हुई रेड हुई इतना चीज पकड़ी इतनी चीनी पकड़ी गई अब खबर आती है क्या नहीं आती है क्यों क्योंकि उस समय उस इंस्टिटूट ने जो भी काम किया जो कानून नों बढ़ावाया टैक्सेशन परिवरता नाया तो ब्लैक मार्केट के दुनिया सुनने को मिलता नहीं इतले नहीं कोई समसर में चला गया थेटर में वह सुन नहीं मिलता है कि ब्लैक मार्केट वाला हो वैसा यह चला गया प्रश्टाचार भी जा सकता है क्यों अगर उसके पास जिसकी का जिम्मेवारी वह काम करें तो सच्बों पूछना चाहिए कि 10 साल सब्सक्राइब को इतना पगार दिया उन्हें काम किया क्या है 2004-2006 काम क्यों नहीं किया उसकी डूटी है मुझे बताईए रेलवे का टिकट चकर है तो टिकट चक नहीं करेगा तो रखने की क्या है जरूत है उसी काम के लिए हो आप मिडिया में है आप अगर मोदी का जो ठीक लगे उसको दुनिया के सामदें ले जाइए आपका काम और करते हैं आप लोग वैसे ही इली का काम है वो करें आंकड़े क्या कह रहे है 2004-14 व्यवस्ता तो यहीं थे कानून वहीं थे मैंने कानून नहीं बटला है मैंने इली बनाई नहीं है उन्होंने बिलकुल न दस साथ में हम तो भी पक्ष में थे किसने रोकाता में मेरी सरकार ने बाइस सो करोड रुपया पकड़ा है नोटों के धेर आपके टिवी वालों ने दिखाए हैं जी बंगाल जहर करें उस इडी को उस इडी को आप कैसे बतनाम कर सकते हों जी एंपी के घर से मिले हैं पैस तारीव करेंगे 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 अगर पकड़ता है तो उसकी तारीव दिखा यह कहता है क्यों क्योंकि वुराज़ने तक हैं से पकड़ा गया पर आप चाहतें कि सब पे बराबरी से हो कि अगर एंडिये हो बीचेपी कोई बीख इरिस्पेक्टिव आप एनी चाहिए और यह देश का बहुत विनाज कर रहा है जी बहुत विनाज कर रहा है जी कुछ ऐसी पार्टियां भी आजकल दिखती हैं जैसे उरिसा आंद्रप्रदेश हम देखें बहुत शिद्दत से चुनाओ लड़ते हैं आप लोग विधान सभा चुनाओ हो लोग सभा आप लोगों के साथ खड़े रहते हैं यह मित्र और दुश्मन वाला कैसा रिष्टा है क्या वोटर कन्फ्यूज नहीं है हमेशा कहता हूं लेकिन अब आपने देखा होगा फ्रेंड्ली मैच होते हैं खैल गुज में लेकिन जब एक्षुली मैच होता है तब आमने सामने ह्जीत की लड़ाइग होती है है आप हम पहले तो टेस्ट मैश होती थी उसके पहले तीन दिन की एक वह तीन दिन का रहता था ता कि खिलाड़ी को जानते हो गए राजनीती में भी मेरा मत है चार साड़े-चार साल मुद्दों के आधार पर देश हित में हम लोगों चलना चाहिए तो आप थर्टर में सब्सक्राइशन वान एलेक्शन सब्सक्राइब अगर मिलता है पहले से मेरी पार्टे का मत्रह और यह कोई दीव नहीं है आप देखिए क्या हरत है मैं हरानु मैं इस समय बोलू कर ना बोलू टीवी के सामने मुझे बड़ा धर्द होता है कि जब एक राज्य का चुना हो और देश का प्रधान मत्री है उस राज्य में जा करके किसी भी दलगाओ उस मुखे मिंत्र के खिलाब भाशन कर रहा है देश कैसे चलेगा अब मेरी मजबूरी है कि मुझे उस राज्य में जा करके बोलना पड़ रहा है पॉलिटिकल कंपर्सन है अच्छा होगा एक साथ चुनाव है तो जो भी बोलना है सब लोग बोल लेंगे उसमें से फिर जो भी अम्रूप निकलेगा निकल करके आगे पढ़ेंगे फिर लॉजिस्टिक खर्चा कि इतना है मैं जब गुजरात में था हूँ तो यह इवन मनमौनसीजी के सरकार उनके समय इलेक्शन कमीशन मेरे अवसर चले जाते थे और साल में करीब करीब सो दिन किसी चुनाव में लगे रहते थे मैं कहता हुए मेरा राज्य इतना एक्टिव राज्य है मैं अस्वी लोग चले जाते मैं करूंगा कैसे यह बंद करो आप मैं ऑब्जर्वर नहीं दू गालू तो उनके कानून ऐ मुझे देना पड़ता है यह हर राजी के मुसिबत होती इतने अब्जर्वर जाते हैं अच्छा पिर आचार सहीं था 45 दिन तक सबको वेक्रशन मिल जाता है जब मौच करते हैं छे साथ में देश इतना बड़ा देश भूग जाए कैसे उरूप सकता है इतने बड़े देश में बहुत रहा फंकत है पहले भी हमारे देश में वन एक्ष्ण नहीं था जी यह 67 बाद आया तो अभी कमिशन में बिठाया कमिशन के रिपोट आई है रिपोट का स्टडी कर रहे हैं स्टडी कर करके उसमें एक्ष्णेबल पॉइंट आएंगे हमारा ए कमिट्मेंट है कमिट्मेंट पॉलिटिकल कमिट्मेंट नहीं है देश के लिए बहुत जरूरी है यह रोजगार बनाम लाभार्थी एक बहस यह भी देश में चड़ी हुई है विपक्ष का यह कहना है कॉंग्रस पार्टी जो अपना नयाय पत्र लेकर आई है कि 30 लाख बनाम बीजेपी बनाम प्रधानमंत्री नरेंटल इस में अगंगर वो इतने की सरकार है मूह पर लग जाता inенिटुशन दूस्रा अगर सरकार का रोजगारका जीमा है तो जैसे भारत सरकार का है व Constability सरकिवा दमवादिता वैसा स्थानियाश व्रता संभा सक्राइश है कि स आप अगर बादा पूरे करने की बाता है कि अभी अभी मेरे हिसाब से रोजगार के जो रिकॉर्ड आए है तस साल में जो माइक्रो फाइनास हुआ है इस माइक्रो फाइनास के करणा जो रोजगार उपलब्द हुआ है कि उसको आप रोजगार नहीं मानेंगे केंदर की दस बारा जो यूजना ऐसी है जिसके आधार पर उन्होंने अनालिसिस किया कि एक घर बनता है तो कितने परसन आवर्स रोजगार मिलता होगा पहले मैं आवर्स कहते थे अब जेंडर न्यूट्रल दुनिया हो गई तो परसन करोड़ परसन यर ली उनका हुआ है यानि अपने नोकरी जेनरेट हुई है अभी आकड़ा बहुत बढ़ा है इसके आप से देखें तो अब मुझे कोई बताएं कि पहले अगर सो किलोमेटर रोड बनता था आज अगर दो सो किलोमेटर बनता है तो मैं पावल लगा होगा यह तो प्रसन पावल लगा होगा पहले इंड़िविकर बने हैं पहले इतने होता है छार क्रूड गरीबों के घर बने हैं ग्यारा करोड टॉइलेट बड़े हैं फाइव जी दुनिया में सबसे तेज गती से रोल आउट हुआ इसके लिए इंट्रास्ट कर लगता है ऐसा नहीं बद्द आता है कि फाइव जी टावर लगते हैं उसके लिए छुट-छुटी चीज़े बनाने वाले लगते हैं इसका म नहीं जौब यह आपको ओन रेकॉर्ड मिल रहे हैं इपी एफ हो दस साल में कबर होने वारे लोग में हंडर और और शिक्स्टी सेमन परसेंट हिंटर फिक्ति फाइविया सेमन्टी इतना बड़ो बड़ोतरी हुई है अब इसको मानेंगे और नहीं मानेंगे जी यानि इन सब्सक्राइब जो पहली बंगर रोजगार कर रहे हैं अब एक आदमी किसी एक को तो रोजगार देता होगा कुछ कारोबार चला एक को तो देता हो यह सब ऐसी हवाबजी थोड़ी होती है जी मैंने पहला हमारे देश में तो मुसिबत यह हैं कि रिकूरूट्मेंट की प् अगेगा प्रक्रिया किसी व्यक्ति तक पता के लेगे लोकिदी आने वाली है उसके पहले एक साल लग जाता है इसको इतना सोटा कर दिया है आज ऑद नोकर भरती करनी है दाइटीन मेने में पूरा करूब प्रक्रिया इतना सारा मैंने रिफम किया है लिगि रोजगार के विशाय है कि जिसमें हाथ पैर है नहीं बोले जा सकते हूं कुछ लोग होते हैं आप जैसे आप है आपके पास यहां काम है तो चीफ एडिटर होना चीज़ तो उसके साथ से वह बेरोजगा है तो कि चीफ एडिटर नहीं है यह भी एक बहुत बड़ा रहता है अंतराश्ट् स्वाथ शास्थ्रियों की एक रिपोर्ट आई टॉमस पेकेटी की जिसमें उन्होंने कहा कि भारत में इंकम इनिक्वालिटी बढ़ रहे है यानि की जो लोग अमीर होते जा रहे हैं जो गरीब है वो और गरीब होते जा रहे हैं कि भारत की इकोनोमिक ग्रोथ इस वक्त के शेप्ट है कि ऊपर लोग अमीर हो रहें और नीचे लोग गरीब होएं आप इसको कैसे देखते हैं जो income inequality का विश्ट है तो क्या सब कर सब गरीब होने चाहीग है जादा ज़ादा होने चाहिए तो दिरे दिरे होंगे कि रातो रात एक सब यहां है तो सब सब यहां आएंगे थोड़े यहां आएंगे वो नीचे वालों को पर लाएंगे थोड़े उपर आएंगे वो लाएंगे थोड़े और उपर आएंगे उनको लाएंगे एक प्रोसेस होती है और इसलिए यहां तो हम करें कि हम सब गरीब रहना चाहते हैं हमें कोई जरूरत नहीं है अगर हरे को भाई 10 रुपे मिलेगा अब 10 रुपे गुजारा करना है तो यह रास्ता है दूसरा रास्ता है हम कोशिश करें आगे बढ़ेंगे आज 10 आगे बढ़ेंगे कल 100 बढ़ेंगे फिर 500 बढ़ेंगे आज हो रहा है आप पहले स्टार्ट अप हमारे देश में कुछ सैक्ड़ों थे अच्वालाग स्टार्ट उप है तो प्रगत भी हो रही है पहले हवाई जाहाद में बैठने वालों कि सेंगे इतनी थी आज एक आज हिंदुतान में सरकार के और प्राइवेट दिने तो करीब 600-700 भाई जाहाद है नए एक हजार है हावाई जाहाद मतलब की प्रोस्परेटी बड़ी है आज मुझे बताई है बद्रिनात के जानात वगरे यात्रा है यह लोग जा रहे हैं वो पैसे कहां से लाते हैं जी पैसा होगा तहों खरता है बहुत संक्ष्य करोडों में पहुंच गई हैं विदेशों में जा रहे हैं अगर पांच ही अमीर लोग होते योधे इतनी शाधी विदेशरें में कैसे हुआ हैं भारत के लोग और इंसमें वेडिन इंधिया सब्सक्राइब कर रहे हैं लेकिन रियालिटी है कि मुझे कई लोग चिठी लिख के कह रहे हैं लेकिन कभी यह सोचा नहीं था इसका यह भी मिनिंग होता है और बोले मैंने तो आई के लिए में हिंदुस्ता में चोटी चोटी जगें बड़ी अच्छी हैं आपके आइडिया के बाद सब्सक्राइब करने के लिए कश्वीर में हो रहे हैं मैं बताता हूं जी अब मेरे हां बद्रिनात के दारनात में उनकी बड़ी इंकम हो गए पहले रिलिजिस ठूरियम था इंफासेचर नों था अब उन्होंने वेडिंग के लिए उसके साथ थोड़ी बड़ा ही तो आपसीजन में उनको वेडिंग का काम मिल जा रहा है रहुल ने सर जो ये अमीरी गरीबी की बात की कौन रहुल हमारे वाले रहुल तो आपके वाले नहीं है आज सर फॉम है आज सर फॉम है लेकिन मैं दूसरे वाले रहुल की भी बात करता हूँ अब दूसरे वाले रहुल जो है वो सर आपकी जो चवी है वो है गरीबों के मस को आपने गरीबी देखा से बाहर उता है लेकिन जो आरोप दूसरे वाले रहु लगा रहे हैं आपके उपर वो है कि आपकी बड़े बड़े उद्योग पतियों से दोस्ती है पांच साल से आपकी छवी पर एक स्टिकर चिपकाने की कोशिश की जा रही है और वो स्टिकर है क आदानी हमवानी के साथ दोस्ती इस पर आप कियसे और यह बिलकुल बलैक होर वाइट की तरह हैं कि आप कहां कहा करने हैं इस परिवार का प्रॉबलrम यह है यह बोज में दबा हुआ परिवार है नहरूजी को गालिया पढ़ती थी बिल्ला ताटा की सरकार पार्लामेंट मुद्दित ने कि तो ताटा बिल्ला सरकार ताटा नहरूजी लगाता और सुनते आए थे अब इस परिवार के पॉर्ब्लम यह है कि जो गालि मेरे नाना को पढ़ी मोधी को पढ़ दी चाहिए तो वह सब चीज़ वह रफिल क्यों लाएं उनको लगता है कि तीसरी बार हो गया तो मेरे पिताजी की को इज्जत नहीं रहेगी मेरी नानी की दादी की इज्जत नहीं रहेगी यह तो नहरू के बराबर हो जाएगा वो हर चीज उसी से कंपरिजन करते हैं और इसलिए गालिया यह सब उन्होंने कहीं से उधारी लिवी गालिया है जो अब दूसरा बात है मैं लाग के लिए पर से बोलता हूँ जी मैं शर्माता नहीं हूँ मैं लाग के लिए से बोलता हूँ इस देश में बेल्ट क्रियेटर् बढ़नी चाहिए मैं मेरे 15 आगस के जो होता है उसमें फिलाड़ी जो एक्टिवर्स हैं उनको मिठाता हूं अगर देश की पूजा नहीं करेगा देश का महत्मा नहीं करेगा तो मेरे देश में प्याजिड करने वाले लोग कहां से निकलेंगे साइंटिस कहां ने लिख लेंगे जीवन के हर शेत्र में एचिवर्स की इज्जत होनी चाहिए अगर कल आज तक ग्लोबल चैनल बनता है तो मैं सबसे पहला हूँ ताली बजाओंगा जी मुझे मारूम है आज तक मेरे साथ क्या जुन करता है लेकिन मैं उसकी ताली बजाओं मेरी गलोबल चैनल अब कोई कहे का मेरे देश की कंपनियों की दुकाने क्यों नहीं होनी चाहिए दुनिया के लोग नोकर रुजघर के लिए मैरे जेस फैसे उन में बेहि मानिक यह तो फासी पीटाय तो गलत लेकिन दिए में मेरे देश के उजवाइव फासीने के चिंटा करता हूँ उतने ही बाइब शाओसे पूजी पति का पैसा हो हो wil नगेंड करनेवालों का दिमाघ हो परिश्रम करने वाले का पसीना हो इतीनों को एक परिवार के रुप में मैं देखता हूं तब जाकर के विकास होता है पर यह पैसों की बात आपने की है तो मुझे आपके एक रैली की बात याद आती है क्योंकि जब एडी ऐसे नोटों कामबार बरामद करते जाता है तो मैंने श्मित्पत्र किया इस मुद्दे पर कि यह एडी जो जबत करता है पैसा वो पैसे जाते का है और बड़ा दुख हुआ जानकर कि वो जब तक मामला चलेगा वो जबत रहेगा आपने कहा कि यह जो पैसे ब्रश्टा चारियों से लिए जाएंगे वो आम लोगों तक पहुंचाए जाएंगे वापस लोटाए जाएंगे यह कैसे संब्द आपने बहुत बहुत मार्मिक चीज़ पूछी है और मैं मान तो अच्छा होगा आज तक के लोगों के इसके बहाने दर्शकों को भी मदद मिलेगी मैंने यह दो प्रकार के प्रश् कुछ लोग है जैसे बंगाल में सिक्षकों की भरती में पैसे गए तो पता है कि इस आदमे को नोक्री मिली उसके पास कुछ नहीं और उसने बित्याने यहां से करी लिया यह अपनी जमीन गिर भी रखी यह घर गिर रखा और उसमसी तरह पैसे दिया तो ट्रेल है तो अभ करूर की चपते की है जी बहुत बड़ी अमाट सवाल लाक करूर किया तो मैं इस पैस्वकुम को अब जैसे केरल में था कॉम्मिनिस्ट पार्टी है एक ऐसा रेकर चलाती है यह बड़े इमानदारी के ठेका लेकर के गुम रहे हैं कोपरेटिव नेटवर्क कोपरेटिव मे गरीबों के पैसे ज्यादातर नौकरी पेश्यवालों के पैसे हैं और आदमी फिक्स निपरूज में पैसे देता है रखता है कि बेटी बड़ी होगी तो शादी के लिए काम आएंगे बेटा बढ़ा हो गए का कमरा बढ़ा ऐसे लोग होते हैं इन्होंने किया कि इन पैसो चुका लेकर तो आप लोग ढरते हैं लेकिन इसमें काम कर सकते हैं आप अब उसमें ट्रेल है पैसा इसने रखार इसका डूबा अब हम प्रॉपरटी जब तक कह गया है मैं चाहता हूँ प्रॉपरटी कैसे कैसे और जो संपती है उसको आक्षिन करके वो पैसे मैं कैसे लोटा हूँ अब तक मैं 17,000 क्रोड रुपी लोटा चुका हूँ 17,000 क्रोड रुपी जो जिसका ट्रेल मिला अब लालू जी ने रेलिवे मिनिस्टर से गरीब लोगों को जॉब देने के बड़ले में जमीन लिख वाली है तो ट्रेल मिल रहा है अब वो बेचाना डर के मारे एफिडेविट देने को तयार नहीं है लेकिन ट्रेल मिल रहा है य तो मैं दिमाग काफी लगा रहा हूं इसमें क्योंकि यह मेरा मंद से फिर हो रहा है यह गरीबों का पैसा है यह लोगों ने अपनी पदकाउद रूप्यों करके लूटा है इनको मिलना के बाद करने पड़ेंगी कानूनी बड़लाव करना पड़ेगा दोर करूंगा मैं अ पैसे हमने जो न्याय शहींता नहीं लाए है उसमें कुछ सुविधाय हम लाए है और वह कानून एक तो ऐसा बना मेरे हाँ भावन गयमें जो मैं मुख्यमें तो वह काला गूर होता है वह पकड़ा गया बहुत बड़ी बात्ता है तो बतलब यह काला गूर मतलब शराब गयर कानूनी शराब बनाने के उप्यों होगा अब पुलिस थाने में रखा बारी साही भीग गया तो मच्छर मक्ष अब कानून यह कहता है इसको आफार डिस्पाजब नहीं कर सकते तब से मेरे में पड़ी रही है तो यह मैं जो नया न्याज सहीत आई उसमें सारे सॉलुशन लाए है सर आपके दस साथ का ट्रैक रिकॉर्ड यह कहता है कि लाभारतियों को चुकि आपने अभी बात की कि अगर किसी ने रिश्वत में जमीन दी है तो हम काम करेंगे कि उसको वापस मिले लाभारतियों का एक बहुत लंबा चौड़ा स्कीन चल रहा है लाभारतियों को जब मि चुनावी रैलियों में मंगल सुत्र घुसपैठिया ज्यादा बच्चे इन शब्दों को लाने की क्या जरूरत है यह विपक्ष बार बार आपको इसी मुद्दे पर घेदता है विपक्ष का कहना है कि आप जो चुनावी क्यांपेंग करते हैं उसमें आप हिंदु मुस्त मैं ठीक से बताना चाहता हूं दर्शकों को होता कहजी आपने पूरी तरह सामप्रदाइग एजेंडा पर चले और मैंने उसको एक्सपोज किया ने उसके दज्या उडाई है मैंने उस पर आरोप लगाए तो जो मूड़ बात थी उसको उनकी एको सिस्टिम हटा रेती है और आप लोग युश रिदै प्रिशन में जीते हैं और भी फिर उसनों हाथ में लगाते हैं फिर आप मेरी बात को लेकर करके चलाते हैं तो आपको लगता है मैं मुसल्मान मुसल्मा बुला बात यह नहीं है जी मुद्दा यह है को उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है कि अब वो कॉंट्रेक सिस्टिम में भी माइनोरीटी को लाएंगे ठेका माइनोरीटी को दिया जाएगा अगर मैं उस ठेके का विरोध करता हूं वो मैं सेकुलरिज्यम कर रहा हूं लेकिन चुकि मुझे उसमें मैनोरीटी शब्द बोलना पड़ता है चुकि मुझे उसमें मुसल्मान बोलना पड़ता है तो आप मिनिंग निकालते हैं कि मैं कुछ हमला उन पर कर रहा हूं मैं उन पर हमला नहीं कर रहा हूं मैं उन पर कर रहा हूं जो पुलिटिकल पार्टियां है जो भारत के सेकुलरिजम की दज्यां उड़ा रही है जो एपीजमेंट का पुलिटिक्स कर रह ही है और मेरे पास सबूत है कि मैं नहीं करता हूं क्यों मैं कहता हूं अगर मान लिजिए एक गाउं में 700 लोग रहते हैं प्लानी स्किम के सोग लाभारती है तो मेरा हगता है उन सोग को मिलना चाहिए फिर इजाती गाउच जाती है नहीं हां हो सकता है कि किसी को सोद्रबार को मिलेगा किसी को रुद्रबार मिलेगा किसी को जनवरी को मिलेगा बेलेगा लेकिन हकदार जीतने सब को मिलना चाहिए तो governance में discrimination नहीं होना चाहिए ऐसा अब उसमें हैं Step 22 करते हैं मुसलमान बोलेंगे थो पता नहीं हम पर थप्पा लग गए न भूले मैं मुसलमानों समझार हुए तुम एंसे मुरुग बना रहे और मैं बुद्यमान मुसलमानों को कहता हूं जर्णियौ मुला कि अच्छा धर्म के味क उर्ण ने देश Ctolet आप कि देश मदरे जायागा लाजब था कि उनको डॉक्टर नहीं चीद उनको टॉक्टर को पुठाना पड़ेगा आप एंजीनियर रहे तो आपको हाथ में कुछ तागेट में लेनी पड़ेगी है कुल फ infrastructures & कि कि वॉत करने वाली आदत है न देश में यह कुत होने चाहिए क संब कर लिए करोगे वोड के लिए कुछ नहीं करोगे सब्सक्रापंड लिए करोगे इसका गोर मैं करूद कि बॉठ बॉर्ट होता है जी भूट के लिए देश को डूबो नहीं सकते हैं और मुझे इस सप्ता नहीं चाहिए जो मेरा देश का बरबाद करें ऐसे सत्ता मुझे मैं कभी हिंदू-मुसुलिम नी करें आपका यह काभी मैं हिंदू-मुसुलिम ना कभी किया है न करता हूं लेकिं अगर तीन गलत है वो मैं कहता हूँ तो मैं मुसल्मान विरोधी हूँ ऐसा अगर आप मुझे लेबल लगा देते हैं तो आपकी मजबूरी है मेरी मजबूरी नहीं मैं कुछ ऐसा लेबल लगाने की कोशिश कश्मीर को लेकर भी की गई थी जब 370 हट आये गया था मुझेज़े 2014 से पहले भी मैंने कश्मीर कवर किया है उसके बाद भी किया है और केवल एक शहर और डाउंटाउन नहीं बलकि बॉर्डर्ज तक जहां पर लोगों ने लगा कि कि वह इंक्लूसिव हो रहे हैं वह जुड़ रहे हैं मुख्यधारा के साथ फिर 370 आया उसके बाद से पत्थरबाजी नहीं हुई हरताल नहीं हुई श्री नगर में क्या कमाल की वोटिंग इस बार हो गई पर एक बहुत बड़ा धड़ा है जो कहता है कि बताइए हमसे रा सब्सक्राइब करता है इस पूरे चुनाव में मेरे लिए संतोष की पल कौन सी है कि मेरे लिए संतोष की पल है स्री नगर का वोटिंग तो क्योंकि इस ने इस बात को ठपा मार दिया कि मेरी नीतिया सही है मैं कोई डिस्क्रिमेर्शन नहीं करता हूं मेरी सरकार धर्म के आधार पर भेद्वाव नहीं करती है जहां तक राज्य का धरज्य का हमने पार्लामेंट में प्रॉमिस किया हुआ है और हम उस पर कमिटर है हां हम सफल होना चाहते हैं त्रफर उन्टे से प्रॉल्टे पावर में और पहले अंपर क्या गालिया पड़ती थी आपने इंटरनेट बन कर दिया में दूर का देख सकता था आप 24 गंटी चैनल के लिए देखते थे मैं देश के लिए देखता था और इसने में इंटरनेट की गालियां करने के बाद भी इंटरनेट बंद करके गी मैं नव जवानों को गलत राष्टे से बचाने में सफल हुआ दूसरा मेरा संतोष है अब दस साल का समय लगा लीजिए मानों कि 2004 से 2017 कितनी माताओं अपने बच्चे खोए होंगे 2014 से 2014 कितनी माताओं के लाल बच गए जिवर में इससे बड़ा संतोष क्या होता है और इसलिए राज्य भी हमारा अपना कमिटमेंट है प्रक्रियां हम सफलता के लिए जो भी राष्टाओं का वह करेंगे मैं चाहूंगा कि मैं गेहों की फसल करूं लेकिन सही सीजन में तो मेरा बीज भी बरबाद हो जाएगा धनांतरी जी मेरे पिता फौज में थे बच्पन से हम कश्मिर जाते रहे हर घर्मी सर्वी की शुक्ती में इस बार मैं जब तुनाव कवर करने गया तो मैंने देखा बारा मुला आनंत नाग ऐसी जब हम पर प्रचार चल रहा था ल क्या देखिए वाट्स नेक्स्ट कश्मीर आफ जहां तक हम पहुंचें नेक्स्ट क्या है पहले मेडिया स्विकार करें आपको नहीं कह रहा हूं मैं पूरे इस आपकी फैटर निट्री को कह रहा हूं था सब्सक्राइब करना चाहते हैं अब उनके मूँ पर ताले लग जाएंगे जब कल चालीस परसन करी कोई बोटिंग देखेंगे और उन्होंने साब मैरी इच्छा है कि चुनाव ये फैस्टिबल होना चाहिए चुनाव ये जाकर के एक में ने यारफ करने ने कमण डाल लागा ऐसा नहीं देख रहा था सविछ नगर ने फैस्टिवल का मूर कहीं लोग प्ला रहे थे लोग तालिया बजा रहे थे लोग गाने गार रहे थे यहने सच में ते वह व्यां अश्वी मत यह बड़ा मेरे ल पेश्वन मंदिर की तस्वीर भी लगी हुए जहां हम बैठे हैं लेकिन यह भी हकीकत है कि पंजाब में आपकी लोग परता है बाकी देश में जितनी है उससे थोड़ी कम है और सिख समुदाय में कई लोग आपको थोड़ी शक की निगहां से देखते हैं आप हाल में हुए है अग्जेटली मैं आपके पास जानकर क्या है मैं नहीं जानता हूं आप चुनाओ के हिसाब से देखते हैं तो मेरे पास कोई जवाब है कि मेरा उसे बाहर चला जाए चुका हूं जी अच्छा होगा यापकी कोई पंजाबी चैनल हो यापके पंजाबी लोग हो तो करें किस देश के स्विक्त समाज के मुलभूत मुद्दे क्या रहे हैं और किस सरकार ने उन मुद्दों को कैसे एटेंड किया है और फिर लिस्ट नेकाल यह भार तो आप हंडेज में हंडेज मार्व मुझे अब हो सकता है मैं उन तक नहीं पहुंच पाया बना मैं तो रहा हूं कि और इमर्जन्सी में मैं सुक्री के बेश्ट मेरें रहता है और मुझे सहज इसे मैं दिली में रहता था तो भी मैं कभी-कभी लंगर खाने जाता था इतने मुफद संथा जाता हूं मैं आज भी मानता हूं जी की सिक-समाज में बहुत बड़ा योगदान के है देश में आज भी वो जहां भी है यह दुरुबागी है कि पंजाब में ड्रक्स बहुत फैल गया है वरना वे एक प्रकाश दिस्प्लिन लाइट वाले समाज है हम गर्व करें ऐसा समाज है चाहिए मुझे वो स्विकारते हैं नई स्विकारते हैं तो उसके लिए तो मैं क्या कह सकते हूँ मोती जे महिलाओं की बात पर मैं आना चाहते हूँ क्योंकि कई सारी चीजें हैं जो की गए हैं 26 जनवरी की परेड में शुरू में ये कहा गया कि सिर्फ संकेतों की बात की जा रही है कि वजारोगर के समय आपके साथ कोई ओफिसर खड़ी रहेंगे फीमेल लेकिन धीरे धीरे पूरी की पूरी पल्टान हमने देखा माच कर रही है तैनाती एलो सी पे हो चुकी है महिलाओं की संसद में आपने अपनी क्याबिनेट में महिलाओं को बहुत एहम पूजिशन्स दिये पर हकीकत यह है कि 33% जिसका असर अभी कुछ दिन बाद दिखना शुरू होगा एक पुरुष प्रधान राजनीतिक सिस्टम है संसद भी है आप कैसे बदलता हुआ देखते हैं कि महिलाओं इतनी बड़ी संख्या में वहाँ पर आएंगे एक तो अपने जी ट्वेंटी में मेरा काम देखा होगा इवन पस्चिम के देशों के लोगे बहुत फारवर्ड कंटी करें उनके सामने भी बहुत बड़ा तुलनात पगुप से सोचने मैं कहता हूं मेरे हां प्रैंडेन विमेन के लिए 26 हपते की शुटी है तो ऐसे देख हमारी एक परसेप्शन बना जिया गया है कि भारत में महिलायाने घरे लूप है रियालीटी है अब भारत का अग्रिकल्टर सेक्टर देख लिए मैं आज भी कहता हूं अग्रिकल्टर सेक्टर में सिक्स्टी परसंट कॉंड़िशन विमेन का है एक्कॉनोमिकल विप्टीन परसेंट प्राइलोट विमेन भारत की है आज अब यह कोई एक रात में तो प्राइलोट ने बनी होगी इसलिए यह कहना की भारत की महलाओं के साथ यह हो रहा है तो यह जिस पकार की फैमिलिस ने की बिजीत पकार की सोच बनी है उसके हम शिकात हो चुके हैं लेकिन मैं मानता हूं हमने दो स्टेप आगे जाना चाहिए कैसे एक तो हमें साइकोलोजिकल बैरियर तोड़ने की ज़रूत है मेरे साथ एजीप के राश्रपदी बैठे ले एंट वी जनवरी को सरुफ़ी जनवरी के राश्रपदी बैठे लिए पश्युम वाले वीमिन एंपार्मेंट मुझे देखा रहा हूं दूसरी बात है कि भाई जी ट्वेंटी में में विशे लाया विमेंड डेवलप्मेंट एक बहुत बड़ा साइकोलोजिकल परिवरतन है यह है अमार यहां महलाए काम करें तो क्या करते हैं आपने देखा हो इस बार मार्क किया अगनी मालूम में मुझे मेरी पार्टी की सभी पब्लिक रेली कि उसको स्टेज परकंडग महिलाए कर रही है आप लोगे मार नहीं किया हुआ यह यह योजना का हिस्था है अचानक नहीं है परना उनका काम कह रहता था एक दिश लेकर के आना उसमें गुल्दसा है कोई पुरूश आएगा गुल्दसा उठाएगा और देगा यह बड़ हुआ आओ को कुध्त कर ती महिला का रहिए को मैं मैं पार्टज का नेड़ने कि वीमें लेट डेवलमेंट कीना में की शन में घाता हूँ दूसरा हुआ है जाए हुआ गालंकि महिलाओ को पहले क्या हुआ ऑबर बनादो का पापड़ बना ओ बना दो का ने को तक शाबुन मुझे मेरी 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 सब्सक्राइब मेरी सब्सक्राइब तो क्या पुलिस वान आया तो सरकार आई इंप्रेशन इस तो मैंने आंगन वाड़ी और आश्या वरकर जो थे उनको मैंने कहां यूनिफर्म शरकार देगी इसलिए निक मुझे वोट जाए था और मेरा स्विचना थी मैंने फैसें डिजयर को बुलाए मैंने आएर होस्ट्रे से मुझे अच्छे कपड़े चाहिए और यह आंगनवाड़ी वरकर के लिए एर होस्ट्रे से अच्छे कपड सब्सक्राइब गाउं की स्थिती बन गई कि आंगनवाड़ी के आशा वरकर खड़े हैं मतलब सरकार खड़ी है तो रात यहने मेरा कमिटमेंट है जी जो आपको दिखता है वो नहीं बहुत सी चीज़े में आप मेरे हाँ डेरी का गाम देती है मैंने डेरी में ताय किया मै पूरुष को नहीं जाएगा विमेन का अकाउंट खुलेगा उसके अकाउंट बस्ता जाएगा और डेली दोदो हजार करोड रुपेर डिलीरी होता है डेली दों हजार करोड और मैलाओं के खाते में जाता है पैसा अब सब्सक्राइब देली को पैसे ऑडेलाओं के खाते में जाएगै कि पशू वह पालंद करें दूद की चिंता वह करें दूद भरने के लिए आ जाए और पैसे को खुझा नहीं चलेधा नहीं जब भूकम के घर बनाइ घुजरत में तो सरका नहीं जो बनाएं वो मैने महिला होगे नहीं मिलेंगी उसके अधाम पर नेंगी और यहां मैं आया जो चार्पनो《घरव बनाएं》 बनाएग पहला हक महिला है फिर फिर मैंने एक नियम किया कि छो स्कूल में बच्चा दाखिल होता Gemini ने माता प्रोसेस काम करती है फिर उस फशे छोटी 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 आपको शुची और यह ताकत नीचे से लानी पड़ती है नीचे से ताकत आती है तब जाकर पन्ना मिलता है कि मैंने काम किया बड़ा इंट्रेस्टिंग है सुनने जैसा है मैं आपके मीडियां को दिखा नहीं पाओ आप लोग इतना है एक मैं गुजरात में नया नया मुख्यमंत्री बनके के लिए पंचयायतों को चुना हुए मैं मैं बूकम के काम में लगा पड़ा था मुख्यमंत्री बनने के बाद मुझे मैसेज आया कि खेड़ा दिश्ट्रिक के गाउं की पंचयायत के सब जो में मेंबर है वो मिलना चाहते है तो मैंने आग गए पंचयायत मंत्री से मिलवा दिए उनका कोई काम होगा था में मेंबर महिला है और सब्सक्राइब गाव ने ताहिक यह इस बार प्रदान महिला है तो मेंबर महिला बनाएं तो बोले कोई पूरुस मेंबर है नहीं तो वह महिलना चाहती है तो मेरा इंट्रेस हो गया बुलाव भई डाकोर के पास कोई गाव है चोटा सा तो आए तो वह कोई 11 मेंबर का वो फोगस्कार की घरे बहने आई और जो प्रधान बनी थी वह साइद आठवी कर्षा तक बढ़ी थी बागी एक भी पढ़ी नहीं थी तो मैंने इसे पूछा उनको क्या काम था नहीं बोले हम सब महिलाए चुन कर रहे तो आपको नमस्त करना से और को यह काम भी था पांच साल मिलें आपको क्या करोगी अपकी मन में क्या इच्छा प्रधान ने जो मुझे कहा ना वह दुनिया का को एक अनुमिस नहीं बता सकता है उस प्रधान प्रधान इसको एकनोमिकी समझ थी बुलें मेरे गाउं में को गरीब बद ऐसा मुझे करना है मुझे उसमें से आइडिया आया तो मैंने फिर चुनावाया तो मैंने का मैं हम सम्रस गाउं करेंगे वैसे फिलोसोफिकली मैं इससे परिचित था क्योंकि विनोबा भावे उन की पत्नी रतन पहलं बड़े सिवावती है विनोबा जी की चास्थ जीवन को पाये छ तो मैंने उनका भासरा बच्पन में सुना था मुझे यह आजनी को सुना था कि व्हारकादाश जोशिक सुना था मुझे उतनी मेमरी नहीं है ली कि बच्पन मेरे सुना होता है तो बैर नहीं होते हैं भी ऐसेम्ली का चुना होता है तब दो गाउं दो बाठ बढ़ जाता है वे टीव बहुते तो बोले गाउं में सहमत का चुना होता है यह मैंने बच्पन में सुना तो वह एक बात अब तुनों मेरा मेरे ब्रेन काम को ले लगा तो मैंने स्कीम बनाई समरज गाउं जो गाउं सर्वसहमति से चुनाव करेगा उस गाउं को मैं पांट लाख रुपया एक्स्टा दूँगा विकास के लिए क्योंकि मेरा प्रिंटिंग मेंडी की सब खर्चा खर्टम हो जाता था फिर मुझे विचारा है जो गाउं सब की सब महिलाए करेगा उसको मैं साथ लाख दूँगा फिर मैंने कहा कि जो गाउं में सब की सब महिलाए होगी तो वहां का जो गवर्मेंट अफसर होंगे वो भी महिलाए होगी हो सके तो पुलिस भी मैं वहां महिला रखूंगा और मैं मेरे में हमोने लगे 45 पुसंट विलेजी और आज भी चलता है हम पैसे भी देते हैं और करीब करीब कई गाउं ऐसे हैं कि जाब प्रधान जिस जा जिस गाउं में महिला है तो फिर गाउं तहीं करता है सब महिला है मेंबर और मैं बता तो इतना बढ़ियां परफॉर्म करती ह हुआ है यह चोटी-चोटी चीजों को करना परता है जिस दिन ओबाम आये तो राष्पदी भावन में उनके सम्मान में सब महिलाए खड़ी थी जोड़ा परेड होती है तो और उनको लीड करने वाली महिला थी तो मुझे मालूम है मैं आपने देश को कैसे कहा क्या प्रत् प्रतिशत पुरुश्य पचास प्रतिशत मेला है नहीं कहने का परसंदीट के साथ नहीं सच मुझ मैं जो मैं विक्सित भारत कहता हूं तो विक्सित भारत के दो मुल्भूत आधार में देखता हूं एक इस्टन इंडिया जहां संपत्ति बहुत है गरीबी सर्थ से अबिहार, जारकन, भांगाल, उडिशा, एकनोमिक लिया कर मैं इसको ताकत मैं पस्चिम के बराबर भी लिया हूं ना पस्चिम मतलब गुजरात, महाराश्य, गोवा, पंजाब, पुरा संपत्ति है तो मेरी नेचल और दूसरा मेरी महिलाओं की शक्ति यह दो ऐसे एरिया है जिसमें फर्पूर्ट पोटेंशल में देखता हूँ और वो मेरे 2047 का सबसे बड़ी सफलता का मेरा यह बिलकुल कन्वित मैं कन्विन्स में यही मुझे परणाम देंगे और मुझे परणाम मिलेगा इसी से जोड़ा मेरा अगला सवाल भी है सर आप से क्योंकि पहले यह माला जाता था कि घर में पुरुष जो कह रहा है वही पूरे फरिमान जो महिलाएं है वही बोट करेंगे लेकिन अप महिलाएं अपने दिमाग से बोट कर रहे हैं मैं भी हेलिकॉप्टर से सौ सीटों पर गई तो बशीर हाट पात्रों को आपने टिकट दिया है बीजेप क लेकिन क्या वाकई इसकी वजह से फ्रीबी भी बहुत अनौंस हो रहे हैं तमाम जो राजितिक पार्टियां वह अपने तरीके से प्रीवी देते हैं कि महिलाओं को हम अपनी तरफ कर लिए तो जीत और जहां पर उनका वोट जा रहा है उसी की सरकार बन रहे हैं इसको आप क्या मुझे खजाना लूटाने का अधिकार है कि मुझे एमपाउर्मेंट के लिए विजनाए बनाने का हक है लेकिन चुनाव है इसलिए मैं लूटा दू यह तरीका कितना उच्छी है यह सोचने का विश्य है और दुनिया में जिन जिन देशों की यहालत हुई है तो हमरे मैट्रो बनाते हैं और उसी शहर में चुनाव जीतने के लिए कहते हैं माहिलाओं को बस में फ्री ले जाएंगे मतब आपके मैट्रों के 50% प्रेसंजर आपने लिए तो मैट्रों वाइबल नहीं होगी अब भविश्य में मैट्रों बनेगे कि नहीं बनेगे चिंता यह है इस प्रेश्य होगी इस प्रीट में कोई चिंता चरचा नहीं करता है अब हम पूलिटिकल तू तू में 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 चले जाते मुझे बहुत करता हूं कि आप इसके कान क्या हुआ एक्ट्रो ट्राफिक को भी प्रॉब्लम किया अपने मुपतका कर दिया और इधर मेट्रो आपने खरी ज़र दी अब वो मेट्रो कैसे आगे बढ़ेगी देश कैसे आगे बढ़ेगा देश की राजनीती से अगर एक मिनेट चले हम बाहर निकल कर ग्लोबल और की बात करें तो आप बढ़ रहा है पिछले पांच साल में भारत की जो कॉंप्रिहेंसिव नैशनल पावर है काफी बढ़ी है भारत क्या रही नंबर के अर्फिवस्ता से पांच के नंबर पर अगले पांच साल में ग्लोबल हाई टेबल पर आप भारत का रोल क्या देखते हैं हम इस कुछ से इतने दूर है कि हम हम इकवल डिस्टंस मैंटेन करते हैं हमारा डिप्लोमाटिक भास्टा में चलता था मैंना का नतिंग तूदू है मेरी भासा रहे कि हम कितने निकट है तो दुनिया में कॉंप्टिशन शुरू हुई कि निकट कैसे जाए इसके पहले दूर रहन कि कॉंप्टिशन बदर गया है तो सब लोग निकटानी की परदा चल देखी है अब देखे कल मेरा इरान में बहुत बड़ा निर्यक हुआ है एग्रिमेंट हुआ है वह हिंदिस्तान के अख्मारों की हिड्लाइन न्यूज है टीवी मीडिया की 24 घंटे की चैज़ है और मे इंस्ट्रक चाबाहर थे इसे चाबाहर पाउंट का मेरा फाइनल एगरिमेंट हुआ यह बहुत बड़ा काम हुआ है लेकिन पता नहीं है क्योता ही लड़ायों के बीच मेराद चाहर का एगर्मेंट हो जाता है कि तो मेरे पहली बस दोई हैं दूसरा किसी सरे के आधार पर हम अपने नेने करेंगे। हम भार लिए करेंगे फ्राइन को बुरा अगये तो इससे बात करूंगा तो क्या कौच जी नहीं मैं सबसे बात करूंगा राष्पति पूतीन मेरी अगर भरपूर तारीफ करते हैं इसका मड़लब यह नहीं कि मैं आपके पूटिन को मिलकर करके कह नहीं सकता हूं कि देजिन नौट टाइम पर दूब तो वह भी मिज़े सम्मान करेंगे कम सकते हैं कैसा मित्र है जो इसे साब बताता है यह गलस है युक्रेन को भी मुझ मैंने अभी गाजा में रमजान का महीना था तो मैंने स्पेश्यर एंवई को मैंने इ sexuality के सबसे मिलना रहीं को कि कम से कम रमजान में गाजा मं करेंंगे और उन्होंने पालन करने का भरड़ प्यास किया वाखेर राखेर में یہ लेकिन मैंने स्पिश्यर एंवई भीजा था यहां तो आप मुझे मुझे मुसल्मानों के लिए करके गेल रहते हैं लेकिन मोदी गाजा में रमजान के महने में अब मैं इसकी पॉबिसिटी नहीं करता हूं लेकिन कोई कईयों ने प्रयास किया होगा परनाम सही मिला तिकि मैंने भी प्रयास किया देश्ट भा इसराहिल गया हो हमारे फ्रेशन क्या थी इसराहिल जाओ पैलेस्टाइन जाओ सेकॉलरिजम करके वापिस आओ अगर ना दिंग दू गावापिस तो मुझे यहां से जोडन के पता चला जोडन कर जाने वालों पर लेशना ही अब वह मुहमत साब के सीधे वारी से जोडन के प्राइमिस्टर है वह उनके सीधे वारी से महमत साब के उनहीं के संकान है मुदी जी आप ऐसे नहीं जा सकते हैं मेरे ही हेलिकॉप्टर मैप जाएंगे मेरे घर खाना खाके जाएंगे लेकिन हेलिकॉप्टर जॉडन का डेस्टिनेशन पलिस्टाइन और मुझे एस्कॉर्ट कर रहे थे इस्राइल के फ्लाइट देखिए आप अगर दुनिया में लेकिन बोदी के लिए आसमान में सब साथ मैं मानता हूं यह सब कब होता है जब आपके इरादे नेक हो आपके प्रती विश्वास हो और चौरी छिपी नहीं अमेरीकन को मैं चुछ करके नहीं करना होता है मैं रश्या से मेरे देश को सब्सक्राव पैट्रॉल चाहिए मैं लूँगा. मेरे जरूरी है. में करूंगा. तो मैं छुपाता नहीं हो और मैं अपने टम्सबे मेरे देश के चलाता हूँगा. सर, आप भारत के तो सबसे लुख प्रियनिता हैं ही. अब दुनिया के भी एक दबाव भी होता है बहुत आप कभी उस दबाव को महसूस करते हैं आप जब परिक्षा पे चरचा करते हैं तो बच्चों को बताते हैं कि कैसे स्ट्रेस को दूर रखना है गभी आपके साथ भी ऐसा इसा दबाव आप फील करते हैं? होता कहा है जी आप लोगों का प्रोब्लेम यह है कि आप उस दुनिया में जीए हैं पले बड़े हैं तो आपके पास हर चीज के उधान वही है मैं उस दिन्या का इंसानी नहीं जी आप मुझे अलग केस समझें व्यावार जीवन की जितनी चीज आप देखते हैं मैं उससे प जी नहीं कि मोदी यहां बैठा है यह मोदी लिए बना है नो नतिंग तुट भारत बना है मैं शाय निमित हैं और इसलिए किरपा करके और मैं इसे बहुत विरक्त मैं अलिप्न होंगी कोई लेना देना में जी अब सद्धान नंत्री जी इस वक्त जितने भी लोग इस इंटर्वियू को आज तक देख रहे हैं मेरे साथी की मानिंग बहुत सॉलेड इंटर्वियों था मतब जितने भी मुश्किल सवाल हो सकते थे आप से पूछे आपने किसी यही मेरा आप लोगों से सिकायत है यह मुश्किल सब्द आपका आपका नहीं है एक इको सिस्थिम ने आप लोगों को डगा करके रखा हुआ है और आप लोग बुजदिल की तरह धर हुए हो उनके जिन्दा सवाल लेकर गूंड़े हो आपको बुरा ने कहता हूं आप सब लोग दबाओं में जी रहे हो और मैं मानता हूं मैं भी आप जाता हूं तो पतरकारों से कम से कम उ सब्सक्राइब करता हूं मुझे इस दिलों में कुछ और पड़ा हुआ है उनके अनुभाव कुछ और है लेकिक एको सिस्टेम ऐसे सवाल बना करके खड़े कर दिये कि आप तब तक पत्रकार नहीं है आप तक निट्रल नहीं है जब तक यह पूशे नहीं इस मुसीबत से म मुझे मंतरी थे आप कई मरतबह आपका इंटर्वी करने का मौका अब जब आप प्रेस प्राइम मिनिस्टर बने हैं तो आप प्रेस कॉंफरेंस नहीं करते और इंटर्वीव करने का मौका भी कमी कम देंता है तो लोग पूशते कि मोदी जी हर तरहां के सवाल का जवाब दे सकते हैं तो आखिर का प्रेस कॉंफरेंस या इंटर्वी क्यों नहीं करते हैं पहली बात ही है कि अगर पिछले इस चुनाव में मैक्सिमम मुझे देखेंगे तो आज तक में देखेंगे मैक्सिमम जवाब मैंने देखेंगे तीन दिन में तीसरा तो मैंने तो कभी बनाने क्या है दूसरा ही है कि जादा तरह हमारी हां मेडिया का उप्यों यह हुआ है ज्यादा तरही कल्चर बन गया है कि कुछ भी मत करो यार इनको समाल लो अपनी बात बता दो देश में चल ज जाएगी मुझे उस रास्ते पर नहीं जाना है मुझे महनत करने है मैं भी ज्यान दोन में फीते काटके फोटो निकाला सकता हूं जी मैं वह नहीं करता हूं मैं छोटी योजना के लिए जारखन की छोटे से दिस्टिक में जरके काम करता हूं मैं नए वर कल्चर को लाया हूं उस कल्चर में तो मीडिया प्रस्टू करें न लगे तो न करें दूसरी बात हैं मैं जवाब दे हूं पार्लामेंट को कि मिडिया आज वो नहीं है जो पहले था क्यों कि पहले मैं आज तक से बात करता था लेकिन अब दर्सक को मालूम है मैं राहू से बात कर रहा हूं कौन राहू तो इसे परसो यह ट्विट किया था मतलब यह तो मोदी के फिवर में लिखता है मतलब यह तो वही बात करेगा तो आज मीडिया एस सच सेपरेट एंटिटी रही नहीं है आप भी अनेक लोगों की तरह आपने व्यूद लोग जान चुके हैं तो वह स्थिति आपकी बनी नहीं है पहले मीडिया फेश्टलेस था उसका कोई चहरा नहीं था मिडिया में कौन लिखता हैं लिखने वाले के विचार क्या है कोई लिए ना देना लोग मानते तिया यह आज वो श्तीति नहीं है थीश्री बात है पहले कॉमुनिकेशन का एक ही सोर्थ मेडिया के बिना कर आप जाई नहीं सकते हैं आज अखितर प्रक्रत आपको जंता को को बात करनी है तो कॉम्मिनिकेशन के टूवे हैं आज से जनता भी बिना मीडिया अपनी आवाज बता सकती है व्यक्ति भी जिसको जवाब देना है बिना मीडिया अपनी बात बता सकता है तीसरा मैं जब गुजरात में था तो मेरी पब्लिक मिटिंग जो होती थी दोल देखता रहा मिटींग में में पुछता करों को शर्म भाट अरे कंस चतन थे मोदीजी ज़ां आये थे द्रिकांज तो तो कम से कुम प्रकातों चलेगा मोदी जिहाय से कालिज हंडे बिना मेरे आप सभा का कौन कुछेगा मैं दस साल ऐसे भाषण की गुजरात में डेली मेरा कारकम था एक दिन मेरे गाउं के लोग मिलने आए मेरे मंगल को किसी को भी एंट्री थी गुजरात में पर इसी तो माने कहा है जोट है नहीं हो सकता नहीं बुली साब होगी माने का तुम जूट बोल रहो चोबिस घंटे बिजली हो ही नहीं सकती है पूली साब मेरे तो किसी अकपार पर बढ़ानी है तो लिए चोबिस घंटे हो गए तो आपके कटाक्स और आपके वन-लाइनर्स याद रहेंगे अपनी विरासत आप कैसे पीछे छोड़ना चाहते हैं देखिए मुझे एक थवाल पहले वी एक वर किसे ने पूछा था यूके में पूछा था मैं महरान हूँ जो इंसान देश के लिए जी रहा है वो खुद के लिए क्यों सोचे जा है मैं तो मानता हूँ मेरे मुझे इतिहास में कोई याद करें इसके लिए मैं काम करता ही नहीं कोई याद करें तो मेरे कश्मीर में 40 परसंट के गरीब 40 साल के बाद मद्दान हुआ उसको याद करो लोग तंतर का उससरों प्रदानवंती नरेंद्र मोदी जिनका यह कहना है कि वो धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करते लेकिन धर्म के आधार पर आरक्षण भी नहीं होने देंगे और जब तुष्टी करण की राजनीती होगी तो कुछ भी बोलने में उन्हें संकोच नहीं होगा विप